तो यहाँ पर मुझे दो functions given है, एक है fx जिसकी value है 2x square plus 15x minus 8 और दूसरा है gx जिसकी value है x square plus 10x plus 16 और मुझे find करना है f upon g of x, यह x यहाँ side में है और यहाँ लिखा है f upon g, f upon g यहाँ फिर f divided by g का मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब यह हुआ, कि मैं निकालना चाहरा हूँ fx divided by gx, यह बस लिखने का तरीका change कर दिया है, इसका मतलब है, यह हो जाएगा fx, यह है मेरा fx divided by gx, gx, तो fx upon gx अगर मुझे निकालना है, अगर यह मेरा नया function है, तो मैं simply fx की value यहाँ से उठाऊंगा, और gx की value यहाँ से उठाऊंगा, और दोनों का divide कर दूँगा, तो चलो divide करते हैं, यह लिखा equals to, और यहाँ पर मेरा fx है, fx मैंने उठाया, यह हो गया 2x square plus 15x minus 8, और यह हो गया मेरा, यह हो गया मेरा divided by, नीचे है gx, तो gx लिख देंगे, x square plus 10x plus 16, तो यह मेरा नया function हो गया, fx divided by gx, यहाँ फिर f upon g of x, पर यहाँ पर एक चीज़ आगर मैं ध्यान से देखूं, यहाँ पर मैंने यहाँ पर x square plus 10x plus 16, यह मैंने denominator में रखा है, इससे पहले, जब भी मैं fx में gx की बात कर रहा था, और मैं उन्हें function बोल रहा था, तो इसमें कुछ भी denominator में नहीं था, ऐसे ही, अगर इसमें मैं कोई value डालूँ हो x की, तो function कोई ने को output देगा, यानि कि fx और gx यह तोनों चीज़ें, यहाँ पर अगर मैं लिखूं, यह तोनों चीज़ें were defined for all real values of x, यानि कि यह x की सारी values के लिए defined थी, पर क्या यही चीज़ मैं fx upon gx, यानि कि f upon g of x के बा नया बनाया है, इसमें कुछ denominator में रखा हुआ है, और अगर यह denominator में कोई चीज़ 0 हो जाए, तो मेरा function define होना बंद हो जाएगा, तो जब मैं इस function को define कर रहा हूं, और मैं ऐसे लिख रहा हूं, तो मुझे बताना जरूरी है कि मैं कौनसी values ले रहा हूं x की और कौनसी नहीं ले रहा हूं, यहाँ पर मैंने बताना जरूरी इसलिए नहीं समझा क्योंकि मैंने मान लिया कि अगर मैंने कुछ भी नहीं बता रखा, तो मैं x की real values की बात कर रहा हूं, पर यहाँ पर अगर मैं बिना बताये छोड़ दूँ, तो तुम x की वो value डाल दोगे, जिसमें denominator 0 हो प्लस 16, यह हो जाएगा, इसमें 10x को अगर मैं split करूँ, middle terms में split करूँ, दो numbers बनाने के लिए, जिनका sum 10 है और product 16 है, तो वो होंगे x square प्लस, वो दो numbers होंगे, मैं देखता हूं 16 बनाने के लिए, मुझे चाहिए 4 और 4 से काम नहीं चलेगा, because 4 प्लस 4 तो 8 होता है, 8 और 2, ह 8 और 2 से काम चलेगा, x square प्लस 8x प्लस 2x, मैंने 10x को लिख दिया, 8x प्लस 2x, और यहां लिख दिया, प्लस 16, तो इसमें देखता हूं मैं क्या common आ रहा है, यह है x square प्लस 8x, इसमें अगर मैं x लेता हूं, तो यह हो जाएगा x इंटू x प्लस 8, प्लस अगर मैं यह 2x और 16 देखूं, तो इसमें 2 common आ रहा है, और यह भी हो जाएगा x प्लस 8, अब इन दोरों में से x प्लस 8 common लेता हूं मैं, तो यह हो जाएगा x प्लस 2 into x प्लस 8, इसका मतलब जो मेरा denominator है, यह 0 हो रहा है, जब x प्लस 2 या फिर x प्लस 8 में से कोई 0 हो, यह 0 होगा मेरा minus 2 पे, इ जयने कि x की value जब minus 2 और minus 8 हो, तो मुझे ध्यान रखना है कि वो denominator तक ना पहुचे, इसका मतलब मेरी domain में सारी values आ सकती है, सिभाए minus 2 और minus 8 के, तो यहाँ पर मेरा function हो चुक है define, और मैं निकाल चका हूँ इसकी domain, मैं इसकी domain यहाँ पर लिख लेता हूं, यह हो जाएगी, domain, domain is equal to, जो भी सारी values है मैं लिख लेता हूं, वो हो जाएगी, x belongs to real, x की सारी real values, such that, such that, x is not equal to minus 2 और minus 8, x की value minus 2 और minus 8 ना हो, अब यहाँ पर question ख़ता है, लेकिन एक interesting question तुमारे दिमाग में आएगा, अगर तुम सोचो, denominator में दो factors हैं, एक है x plus 2 और एक है x plus 8, अगर इन दोन में से कोई factor numerator में भी हो, तो क्या होगा, क्या उससे कुछ फरक पड़ेगा मेरी domain पे, चलो देखते हैं, एक बार numerator को भी factorize कर ही लेते हैं, तो मैं numerator को अगर factorize करना चाहूं, तो इसको नीचे करते हैं, मेरा numerator था 2x square, यह हो गया, 2x square plus 15x minus 8, 2x square plus 15x minus 8, मैं चा अगर एक बार वीडियो पर्स करके, और यह हो जाएगा, 2x square plus 15x minus 8, दो numbers जिनको multiply करके minus 8 into 2 minus 16 आए, और उनको add करके 15 और multiply करके minus 16, यानि कि एक number positive होगा, एक number negative होगा, और add करके 15 आ रहा है, तो बड़ा वाला number शायद positive होना चाहिए, अगर मैं देखूं, 16 और minus 1, इन दोनो number को अगर मैं add करूं, तो मुझे 15 मिलेगा, और multiply करूं, तो मुझे मिलेगा minus 16, और यह ही मुझे चाहिए, तो मैं 15 की जगा लिखूंगा, 16 minus 1, तो यह हो जाएगा, 2x square plus 16x minus 1x minus 8, और यह हो जाएगा, इसको दूसरे कलर से करते हैं, यह हो जाएगा, 2x square, 2x square में से मैं 2x common लेता हूं, 2x अगर common लिया, तो यह हो गया, x plus 16x में से मैंने 2x common लिया, तो हो जाएगा 8, इन दोनों में से negative sign, यह फिर minus 1 common लेता हूं, minus 1, यह हो जाएगा, x plus 8, दोनों से minus लिया, तो यह plus हो गया, और इन दोनों में x plus 8 common है, तो यह हो जाएगा, 2x minus 1 into x plus 8, अब यह है मे numerator, numerator हो गया 2x-1 into x plus 8 और मेरा denominator था denominator था x plus 2 into x plus 8 x plus 2 into x plus 8 तो इसको मैं डिवाइड करता हूँ denominator से numerator divided by denominator तो यह हो जाएगा divided by x plus 2 into x plus 8 अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि x plus 8 जो है वो numerator में भी है और denominator में भी है तो मैंना मन करेगा कि मैं इन दोनों चीदों को काट दूँ अगर मैं इन दोनों को cancel out करूँगा तो मेरा जो नया function बनेगा जिसको मैं बोल सकता हूँ कि f upon gx है जो मेरा नया function बनेगा यह है मेरा f upon g of x f upon g of x और इसको काट कि जो मेरा नया function बनेगा उसको मैं माल लेता हूँ थोड़ी देर के लिए कि वो है h of x अगर इन दोनों को मैंने काट दिया तो h of x ये होगा मेरा 2x-1 upon x plus 2 क्योंकि मैंने x plus 8 दोनों में से काट दिया तो मेरा सवाल ये है कि क्या ये दोनों चीज़ें सेम हैं क्या f upon g of x और hx दोनों सेम हैं दोनों सेम चीज़ बता रहे हैं पता लगाने के लिए कि ये दोनों functions सेम हैं या नहीं हैं क्यों न हम x की values से पूछते हैं कि वो क्या कहती है इन functions के बारे में जैसे मेरी x की values हैं x की में बहुत सारी values इन दोनों functions में डाल सकता हूं x की value 1 डाल सकता हूं x की value 10 डाल सकता हूं 55 डाल सकता हूं कुछ x की values हैं जो कह रहे हैं कि हमें इन functions से बात नहीं करनी है जैसे कि है x की value minus 2 तो minus 2 value कहती है कि मैं इस function में नहीं जाऊंगी क्योंकि यहां मुझे denominator में डाल दिया जाएगा और फिर में 0 बन जाओंगी जैसे minus 2 इसमें जाता है तो minus 2 plus 2 0 हो जाएगा और 1 upon 0 not defined है तो minus 2 इस function में नहीं जाएगी वैसे ही minus 2 इस function में भी नहीं जाएगी minus 2 जब यहां जाएगी तो यहां पर minus 2 plus 2 फिर 0 हो जाएगा और यह 1 upon 0 not defined हो जाएगा तो minus 2 जो value है वो इन दोनों function से बात करना नहीं चाहती है अब देखते हैं minus 8 का क्या कहना है इन दोनों functions के बारे में तो अगर हम minus 8 को hx में डालूँ तो कोई problem नहीं है यहां पर x plus 8 पहले से हटा दिया गया है और minus 8 अराम से numerator denominator दोनों में जा सकती है कहीं पर 0 नहीं आ रार denominator में और minus 8 के लिए यह function defined है minus 8 अराम से इस से बात करेगी और मुझे कोई ना कोई output मिल जाएगा मुझे h of minus 8 defined मिल जाएगा h of minus 8 is defined लेकिन x plus 8 काटने से पहले जैसे यानि यानि की f upon g of x के बारे में बात करूँ तो minus 8 जब इस से बात करेगी तो यह बुलेगा कि यहां पर अगर मैं minus 8 रखूँ तो यह minus 8 plus 8 0 minus 8 plus 8 0 upon minus 8 plus 8 0 0 upon 0 वाला case बन गया काटने से पहले x plus 8 काटने से पहले अगर minus 8 को मैं इसमें डाल दूँ तो यह 0 upon 0 को cancel करने वाली state है इसको define करने के लिए मुझे 0 को 0 से काटना पड़ेगा जो मैं नहीं कर सकता यानि की minus 8 इस function से बात करना नहीं चाहेगी minus 8 सिरफ इस function के पास चाहेगी तो यही basic difference है इन दोनों functions में इनकी domain में difference है यह दोनों बहुत सारी values के लिए defined है यह defined है हर value के लिए hx जो है मेरा लिख लेते है hx जो है इसकी domain हो जाएगी मेरी इसकी domain हो जाएगी मेरी same color से लिखते है यह हो जाएगी x belongs to r such that such that x is not equal to minus 2 और वही चीज़ वही domain अगर मैं f upon gx की देखूँ तो इसकी domain हो जाएगी x belongs to r x belongs to r such that x is not equal to minus 2 और minus 8 यह जो और minus 8 वाला जो difference है यह इन दोनों functions को अलग बना देता है इसकी वज़ा से मैं बोलूँगा कि यह और यह same नहीं है तो जो मुझे question में given था function question में given था find f upon g of x उसमें x plus 8 पहले से मुझे कटा हुआ cancel किया हुआ नहीं मिला था तो इसलिए उसकी domain मैं लिखूँँगा x belongs to real, x is not equal to minus 2 और minus 8 यही चोड़ी चोड़ी चीज़ें बहुती same दिखने वाले functions को कभी कभी बिलकुल अलग अलग बना देती है अलग बना देती है